आप सभी का पुनः स्वागत है। आज हम एक और विषय पर बातचीत करने वाले हैं जो कि मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड है। प्लांट मॉर्फोलॉजी की हम यहाँ पे बात करेंगे और आज जिस विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं वो डाइवर्सिटी इन प्लांट फॉर्म्स, यानी कि पादप प्रारूपों की आकारिकी विविधताएँ। अब मॉर्फोलॉजी की जब हम बात करते हैं, आकारिकी की हम बात करते हैं, तो किसी भी प्लांट की जब बात की जाती है तो आपने देखा होगा कि अपने आसपास बहुत सारे प्लांट्स हैं और हर प्लांट्स जो है, कई प्लांट्स बहुत छोटे हैं, कई प्लांट्स बहुत बड़े हैं और कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो कि छोटी साइज़ के हैं। आपने देखा होगा कि हम घरों में पौधा लगाते हैं तो गमलों में कई बार हम पौधा लगाते हैं जिनमें कि फूल आते हैं, किसी विशेष मौसम में, विशेष ऋतु में फूल आते हैं, वो उसी के साथ ख़त्म हो जाता है। लेकिन कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो कि दो साल के लिए लग जाते हैं और कुछ वृक्ष ऐसे होते हैं जो कि एक बार अगर लगा दिए जाते हैं तो वो सालों दर सालों तक चलते हैं। तो ये सब कुछ क्या कहलाती हैं, पूरी की पूरी क्या कहलाती है, प्लांट फॉर्म्स यानी कि पादप प्रारूपों की आकारिकी विविधताएँ कहलाती हैं, डाइवर्सिटी इन प्लांट फॉर्म्स। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये प्लांट है, आप सब पहचान सकते हैं, चाइना रोज़ ही लगा देते हैं तो आप आराम से लंबे समय तक चलता है, जल्दी ख़त्म नहीं होता। और ये जो आपको प्लांट दिख रहा है ये प्लांट ट्री भी है जो कि एक बार लग जाते हैं तो सालों साल चलते हैं। तो प्लांट मार्फोलॉजी हमें जानना जरूरी कि क्या होती है प्लांट मार्फोलॉजी। एक्चुअल में प्लांट मार्फोलॉजी क्या होती है, पादप आकारिकी वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत विभिन्न पौधों की बाहरी आकृति एवं संरचना का वैज्ञानिक, सुव्यवस्थित एवं क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। मतलब प्लांट मॉर्फोलॉजी में हम क्या करते हैं कि जितने भी प्लांट्स हैं, चाहे वो छोटे प्लांट हैं चाहे बड़े वृक्ष हैं, उन सब की जितनी भी बाहर की आकृति है और उनका स्ट्रक्चर जो है उसको हम एक बिल्कुल साइंटिफिक तरीके से उसका अध्ययन करना क्या कहलाता है, प्लांट मॉर्फोलॉजी कहलाता है। अब मार्फोलॉजी, प्लांट मार्फोलॉजी की हम जब बात करते हैं तो दो तरीके की हो सकती है, एक तो होती है एक्सटर्नल मार्फोलॉजी और एक होती है इंटरनल मार्फोलॉजी। एक्सटर्नल की हम बात करें तो बाहर से हमें पौधा कैसा दिख रहा है, उसकी लीव्स कैसी हैं, उसकी कैनोपी कैसी है, उसकी लीफ का जो अरेंजमेंट है वो कैसा है, स्टेम का अरेंजमेंट कैसा है, उनका लाइफ स्पान क्या है, उनका हैबिटेट क्या है, उनका हैबिट क्या है। तो इस तरह के मार्फोलॉजी कैरेक्टर्स की बात हम एक्सटर्नल मार्फोलॉजी में करते हैं। और जब हम इंटरनल मार्फोलॉजी की बात करते हैं तो स्टेम की या तने की या लीफ की आंतरिक संरचना क्या है वो किस में कराते हैं हम इंटरनल मार्फोलॉजी में। यहाँ पर आज हम सिर्फ मार्फोलॉजी, एक्सटर्नल मार्फोलॉजी की बात करेंगे और वो भी उनकी जो है किस तरह से उनमें विविधताएं पाई जा रही हैं, कौन-कौन सी उसमें डाइवर्सिटी होती हैं। तो ये हम सब जानते हैं कि हम जो है जीवन की कल्पना पादपों के बिना नहीं कर सकते, क्योंकि जो है ऑक्सीजन का सोर्स है वो सिर्फ पादप है। पृथ्वी पर लगभग जो है तीन लाख प्लांट स्पीशीज एंजियोस्पर्म्स की पाई जाती हैं, जिनकी की डाइवर्सिटी होती है साइज और फॉर्म में। लगभग तीन लाख जो है पादप जातियाँ एंजियोस्पर्म्स की पाई जाती हैं और सारी की सारी एक जैसी नहीं है, हर एक में डिफरेंस है, साइज में डिफरेंस है, उनकी फॉर्म में डिफरेंस है। तो इसी का अध्ययन हम आज करेंगे। और इंडिया में लगभग जो है ग्यारह परसेंट जो है वर्ल्ड का फ्लोरा पाया जाता है और लगभग पैंतालीस हज़ार प्लांट स्पीशीज़ इंडिया में पाई जाती हैं। तो आप सोच सकते हैं कि जब इतनी तीन लाख स्पीशीज़ वर्ल्ड में है, एंजियोस्पर्म में है, तो इनमें कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी होगी। तो उन डाइवर्सिटीज़ के बारे में कुछ हम यहाँ आज जानने की कोशिश करेंगे। अब क्या होता है कि जितनी भी जातियाँ होती हैं प्लांट्स की, जितनी भी स्पीशीज़ होती हैं, उन स्पीशीज़ को जो है अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से अलग-अलग जो है प्रकारों में बांटा गया है। अब सबसे पहले जो डिवीज़न किया गया है वो करा गया है diversity on the basis of life cycle, यानी कि उनके जीवन काल में विविधता के आधार पर उनका वर्गीकरण करा गया है। क्योंकि क्या होता है कि जब प्लांट होते हैं तो उनमें जो एपिकल बड, पिछले लेक्चर में हमने एपिकल बड की बात करी थी, तो एपिकल बड की जो क्रियाशीलता रहती है तो जो है प्लांट्स जो होते हैं या स्पेशली ट्रीज़ की बात करते हैं तो वो लंबे समय तक उनमें जो है ग्रोथ होती रहती है, लंबाई होती रहती है, ऊंचाई बढ़ती रहती है। लेकिन सब ट्रीज़ में ऐसा नहीं होता, कुछ में कुछ समय बाद एपिकल ग्रोथ रुक जाती है। तो वृक्षों की लंबाई में बात हम कर रहे हैं तो उनके तने का जो जो घेरा होता है उसमें भी वृद्धि होती है, तो इस तरह से इनमें ग्रोथ होती रहती है। लेकिन क्या होता है कि जब हम बात करते हैं मोनोकॉट और डाइकॉट की, तो मोनोकॉट जो ट्रीज़ होते हैं उनमें जो है सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती। इसलिए क्या होता है, इनकी ऊंचाई और लंबाई तो बहुत बढ़ जाती है लेकिन तने की मोटाई नहीं बढ़ पाती, और ऐसे में जो है वृक्ष जो है वो कैसे होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं। और द्विबीजपत्री वृक्षों की तुलना में इनका जीवन काल भी क्या होता है, कम होता है। जीवन काल की विविधता के आधार पर जो है पौधों का वर्गीकरण किया गया है। तो सबसे पहले है अल्पजीवी पादप। शॉर्ट लाइफ स्पान साइकिल होती है, कुछ सप्ताह से लेकर एक या दो महीने तक का इनका लाइफ साइकिल होता है। शॉर्ट ग्रोइंग पीरियड है, जब लाइफ स्पान इतना कम है तो ग्रोथ पीरियड भी इनका कम होगा। Mostly present in desert, arid zone area और अल्पाइन रीजन। अब क्या होता है कि ये जो प्लांट्स होते हैं, अल्पजीवी पादप जो होते हैं, इनका जीवन काल जैसा कि मैंने बताया कि कुछ बहुत छोटा होता है और ग्रोइंग पीरियड भी इनका कम होता है। और अधिकतर ये कहाँ पाए जाते हैं, मरुद जाएंगे या अल्पाइन रीजन में पाए जाएंगे या एरिड जोन में पाए जाते हैं।
जहाँ पर कि नॉर्मली जो है लाइफ की जो है या जीवन जो जीने के लिए जो है एडवर्स कंडीशन होती हैं, तो इस जगह पर जो है ये अल्पजीवी पादप पाए जाते हैं। और इसका उदाहरण जो है वो एक तो है मोलिगो सर्वियाना, उदाहरण है इसका एरिबिडोप्सिस, ये जो है इसका उदाहरण है। तो इसके दो उदाहरण यहाँ पर हम पढ़ सकते हैं, जो कि बहुत छोटा इनका जीवन काल होता है, अल्पजीवी होते हैं। और एरिबिडोप्सिस जो प्लांट होता है इसका जीवन काल मात्र 20 से 28 दिन तक होता है। तो ये कौन से पौधे हैं? अल्पजीवी पादप। इसका की वर्गीकरण हमने किस पे करा है? लाइफ साइकिल के आधार पर इनका वर्गीकरण हुआ है। अब दूसरे जो है वो है एक वर्षीय पादप। अब नाम से स्पष्ट है कि ऐसे पादप जो कि अपना जो है लाइफ स्पान एक साल में पूरा कर लेते हैं, लेकिन इनका क्या होता है, अल्पजीवी पौधों की तुलना में ज़्यादा होता है। अल्पजीवी का तो बहुत कम था, दो महीने से ज़्यादा नहीं था, लेकिन जो एकवर्षीय पादप होते हैं वो उनका जो है पूरा लाइफ स्पान एक साल में पूरा होता है। और इसमें कई बार क्या होता है, एक साल से थोड़ा कम भी हो सकता है, लेकिन एक साल में ही इनकी जो है लंबाई में इनकी जो प्लांट की ग्रोथ पूरी हो जाती है, फ्लावरिंग भी इन्हीं दिनों हो जाती है, इसी एक साल में फ्लावरिंग हो जाती है। और साथ ही साथ जो है इसमें सीड का डिस्पर्सल जो सारा होता है वो पूरी की पूरी लाइफ साइकिल इसमें पूरी हो जाती है एक साल में। और इसका उदाहरण हम देख सकते हैं, राइस इसका उदाहरण है या वीट है, इस तरह की जो जितने भी हैं गेहूँ, मक्का, चावल, ये सब इनके उदाहरण होते हैं। अब क्या होता है कि इन पौधों में जो है सीड जो होते हैं वही इनकी जो है चिरकालिता संरचनाएं होती हैं, यानी कि वे सीड जो होते हैं ये विषम परिस्थितियों में भी अपना अस्तित्व बनाए रखते हैं और जब कभी इनको अनुकूल परिस्थितियाँ मिलती हैं तो ये ग्रोथ कर लेते हैं। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल वीट राइस, ये राइस का प्लांट है। तो ये क्या कहलाते हैं, एक वर्षीय पादप। अब दूसरा द्विवर्षीय पादप बाइनियल्स, यानी कि ये अपना जीवन काल कितने समय में पूरा करते हैं, दो सीजन में पूरा करते हैं। इनको अपनी लाइफ साइकिल पूरी करने के लिए दो अनुकूल सीजन की आवश्यकता होती है। क्या होता है कि पहले जो साल होता है उसमें तो पूरी वेजिटेटिव ग्रोथ होती है और दूसरे साल में जो है जितना भी फ्लावरिंग स्टेज होती है, सीड जो है फॉर्मेशन होता है, वो सारा का सारा काम कब होता है, दूसरे साल में होता है। यानी कि पहले साल में तो क्या होगा, वेजिटेटिव ग्रोथ होगी और दूसरे साल में क्या होगा, रिप्रोडक्टिव ग्रोथ होगी। तो ये पूरा का पूरा अपनी लाइफ साइकिल का पूरा करते हैं, दो साल में ये अपनी लाइफ साइकिल पूरी करते हैं। अब क्या होता है कि जो बाइनियल प्लांट है या द्विवर्षीय पादप है, इनमें जनरली जो है फूड के स्टोरेज के लिए मॉडिफिकेशन हो जाता है, रूट जो है ट्यूबरस हो जाती हैं, जो मॉडिफाइड स्टेम हो जाता है और फूड स्टोरेज स्ट्रक्चर पाई जाती हैं। उदाहरण इसका क्या है, गाजर है, रेफेनस है और चुकंदर है। तो जितने भी ये इस तरह की जो कहते हैं स्टोरेज वाले जिनमें जो है रचनाएं पाई जाती हैं फूड स्टोरेज की, वो किसके उदाहरण होते हैं, द्विवर्षीय पादप के उदाहरण होते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कैरेट है, और इसके बाद मूली रेफिनस सटाइवस और चुकंदर बीटा वल्गैरिस, ये इसके एक साधारण से उदाहरण है जो कि हम दिन प्रतिदिन देखते हैं। तो एक वर्षीय जो अपना जीवन काल एक साल में पूरा कर लेते हैं, द्विवर्षीय जो कि अपना जीवन काल दो साल में पूरा करते हैं, पहले साल में पूरी कौन सी ग्रोथ होगी, वेजिटेटिव ग्रोथ होगी, और दूसरे साल में जितना भी रिप्रोडक्टिव ग्रोथ होगी वो होगी, और नॉर्मली इनमें फूड स्टोरेज वाले मॉडिफिकेशन होते हैं। अब तीसरा होता है बहुवर्षीय पादप यानी कि पेरिनियल्स। ये जो पेरिनियल्स होते हैं इनका जो है जीवन काल दो से दो साल से ज़्यादा का होता है और अनेक साल तक जीवित रहते हैं। अब क्या होता है कि विशेष मौसम जो होता है, कोई साल में जो विशेष ऋतु आएगी, चाहे विंटर हो चाहे समर हो, स्पेसिफिक हर ट्री का जो है एक स्पेसिफिक टाइम होता है और उसी टाइम में इसमें क्या होता है, फ्लावरिंग होती है और सीड फॉर्मेशन होता है। जैसे आपने देखा होगा आम के मौसम जो है, आम का जो होता है वो गर्मियों में आते हैं, तो हर तरह का फ्रूट का जो है एक तरीके से स्पेसिफिकेशन होता है इसमें। और जो है साल में एक बार फ्लावरिंग होती है और एक बार ही फ्रूटिंग होती है। इस बहुवर्षीय पादप जो अपना जीवन काल लंबे समय में पूरा करते हैं, लेकिन फ्लावरिंग और फ्रूटिंग जो है साल में एक बार होती है। इसमें जो है इनका कोई लिमिट नहीं है। इसका जो है कई जो उदाहरण है ऐसे हमारे पास जिनमें कि इनका जीवन काल वृक्षों का हजारों या सैकड़ों साल भी हो सकता है। एक उदाहरण दिया जाता है कि गया में जो है बिहार में, बिहार में गया के पास बोधि वृक्ष है जिसकी की आयु लगभग 2000 वर्ष मानी गई है। इसी तरह से कलकत्ता में जो बॉटनिकल गार्डन है वहाँ पर भी जो प्लांट लगे हुए हैं, उन प्लांट लगा हुआ है, उसकी भी आयु काफ़ी ज़्यादा मानी गई है। उदाहरण आम, बरगद और पीपल। ये उदाहरण मैंने आपको दिया बड़ का जो कि बहुवर्षीय होता है। लेकिन कुछ जो क्या हो सकती है बहुवर्षीय होती है, जैसे कि आपने देखा होगा कैलोट्रोपिस, आंकड़े, आंकड़े का पेड़ देखा है हम सबने, और ये आंकड़े का पेड़ भी क्या होता है, बहुवर्षीय होता है। तो ये भी इसका किसका उदाहरण है, बहुवर्षीय का उदाहरण है। बहुवर्षीय पौधों में फ्लावरिंग फ्रूट फॉर्मेशन की फ्रिक्वेंसी किस तरह से होती है, इस आधार पर जो है इन्हें दो भागों में बांटा गया है। पहला कौन सा बांटा गया है, मोनोकार्पिक और पॉलीकार्पिक। ये डिवीजन किसके आधार पर करा गया है कि उनमें जो है फ्लावरिंग और फ्रूट फॉर्मेशन, ये जो है पुष्पन एवं फल निर्माण की आवृत्ति या फ्रिक्वेंसी क्या होती है, इस आधार पर जो है बहुवर्षीय या पेरिनियल्स को दो भागों में बांटा गया है, मोनोकार्पिक और पॉलीकार्पिक। मोनोकार्पिक में क्या होता है कि फ्लावरिंग फ्रूट, फ्लावरिंग फ्रूट और सीड फॉर्मेशन सिर्फ एक बार होता है, और जैसे ही सीड फॉर्मेशन हो जाते हैं प्लांट जो है ख़त्म हो जाता है, उसकी डेथ हो जाती है। और इसका एग्जाम्पल क्या है, बनाना। बनाना किसका उदाहरण है, है तो ये पेरिनियल, लेकिन मोनोकार्पिक पेरिनियल है जिसमें कि एक बार ही फ्रूटिंग होती है और उसके बाद इसमें फ्रूटिंग नहीं होती। दूसरा उदाहरण ये आपने देखा है मैंगो, लेमन, ये सब क्या है, पॉलीकार्पिक है, और इसमें परिपक्व होने के बाद भी बहुवर्षीय पौधों में हर साल पुष्पन और फ्लावरिंग होती है और फ्रूट की फॉर्मेशन होती है। तो ये क्या कहलाते हैं, पॉलीकार्पिक। हिंदी में अगर हम बात करें तो हिंदी में जो है मोनोकार्पिक को क्या कहते हैं, सतकृतफली कहते हैं, और इसको बहुकृतफली कहते हैं। मोनोकार्पिक को क्या कहते हैं, सकृतफली और इसको बहुकृतफली कहते हैं। तो ये कौन किसके टाइप है? बहुवर्षीय पेरिनियल्स के टाइप है, जिनको की डिवीज़न किसके आधार पर है? फ्लावरिंग और फ्रूट फॉर्मेशन की जो फ्रिक्वेंसी है उसके आधार पर इनको बांटा गया है। अब ये तो अभी हमने बात करी थी, ये क्या करी थी, ये डिवीज़न किसके आधार पर था? जीवन काल पर, जो उनकी जो है पूरी लाइफ स्पान है उसके आधार पर था। अब जो दूसरा डिवीज़न है वो है on the basis of habit. Plants की हैबिट क्या है, उनकी हैबिट या उनकी स्वभाव के आधार पर जो है उन्हें बांटा गया है। तो पहले जो है वो है हर्ब या शाक। हर्ब ये ग्रीन होते हैं, छोटे होते हैं, कोमल होते हैं, नॉन वुडी प्लांट होते हैं। ये देखिए, ये इसका की पॉइंट है कि ये जो प्लांट होते हैं नॉन वुडी प्लांट होते हैं, बहुत कोमल होंगे, अनब्रांच्ड होते हैं, या अगर ब्रांचिंग होगी भी तो बहुत सॉफ्ट ब्रांचिंग होगी। और मैंने क्या ही दिया कि नॉन वुडी होते हैं, इनमें किसी प्रकार का वुड फॉर्मेशन नहीं होता। और दूसरा, अधिकतर इन पौधों की ऊंचाई 3.25 फीट तक हो सकती है। दूसरा, ये भी तीन तरह के हो सकते हैं, हर्ब भी एक वर्षीय भी हो सकते हैं, द्विवर्षीय भी हो सकते हैं, बहुवर्षीय भी हो सकते हैं। एक वर्षीय ऐसे शाकीय पादप एक वर्ष में, जैसे सरसों इसका उदाहरण है, ट्रिटिकम उदाहरण है, साइसर इसका उदाहरण है, यानी कि ये होते तो हर्ब हैं लेकिन एक साल में अपनी लाइफ स्पान पूरी कर लेते हैं। तो अलग अलग इसके उदाहरण है। ये इसका सरसों का उदाहरण है, जैसे कि बॉटनिकल नेम क्या है, ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस। तो पहला उदाहरण एक वर्षीय का तो ये है सरसों, ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस। दूसरा हमने पढ़ा ही था द्विवर्षीय का चुकंदर। और तीसरा जो उदाहरण है ये जो है बहुवर्षीय का। इसमें क्या होता है, शाकीय पौधों में प्राय रूपांतरित तने के रूप में भूमिगत प्रकंद पाया जाता है, जिसके द्वारा प्रतिवर्ष नई वायवीय प्ररोह शाखाएं निकल जाती हैं। आपने देखा होगा कि जो कैना होता है उस कैना में जो है इस तरह का जो है हैबिट होती है कि जब नीचे प्रकंद होते हैं, हम पेड़ को काट भी देते हैं तो उसके जो प्रकंद होते हैं वो हर साल नए नए निकल जाते हैं। तो आपने देखा होगा कि कैना के प्लांट कभी अकेला नहीं होता, उसके जो नीचे के स्ट्रक्चर होती है, मॉडिफाइड स्टेम होता है, उसके रूप में जो अंडरग्राउंड राइजोम होता है उससे हर साल ब्रांचिंग होती रहती है। तो कैना इसका एग्जाम्पल है किसका, बहुवर्षीय शाक का। देखिए on the basis of habit जो दूसरा प्रकार है वो है श्रुप या झाड़ियाँ या श्रब। अब श्रुप, झाड़ियाँ और श्रब क्या होते हैं कि इनकी जो लंबाई या ऊंचाई होती है वो एक से चार मीटर तक होती है, वुडी प्लांट होते हैं। अब हम यहाँ पर देखिए, हमने जो हर्ब पढ़ी थी उसका हमने की जो है की कैरेक्टर हमने पढ़ा था कि वो नॉन वुडी होते हैं, लेकिन ये कैसे होते हैं, वुडी होते हैं। और इनका शाखन ब्रांचिंग जो होती है वो बेस से शुरू होती है, जो नीचे से शुरू होती है, बेस से जनरली कहाँ से शुरू होगी इनकी ब्रांचिंग, बेस से होगी। मुख्य तना मेन ट्रंक नहीं होता। इसका एग्जाम्पल क्या है, गुलाब है। आपने सबने गुलाब के पौधे को देखा होगा कि नीचे से ब्रांचिंग होती है, बेस से होती है। और मेनली क्या होते हैं, बहुवर्षीय होते हैं। गुलाब हम लगा देते हैं एक बार तो वो चलता रहता है, बहुवर्षीय पादप है और हर साल उसमें फ्लावरिंग होती रहती है। जैसे कि चाइना रोज़, चाइना रोज़ भी किसका उदाहरण है? इसी का उदाहरण श्रुप या श्रब का। एक साल अगर एक बार हम अगर चाइना रोज़ लगा देते हैं, प्लांट लगा देते हैं, तो जो है सालों साल जी प्लांट चलता है और इसमें फूल वगैरह आते रहते हैं। और इसका स्टेम भी आपने देखा होगा कि वुडी होता है। इसी तरह से गुलाब, गुलाब का भी जब आप स्टेम देखेंगे तो वुडी दिखेगा। बहुत है चाइना रोज़ और एक जिजीपस, वो जो बोर होते हैं, वो बेर जो होते हैं जिनको हम कहते हैं बेर जिजीपस, वो भी किसका उदाहरण है? श्रब का, श्रुप या झाड़ियों का उदाहरण है। तो दो प्रकार के हो गए, हर्ब और श्रब। अब तीसरा प्रकार देखिए, वृक्ष। वृक्ष के तो नाम से हम समझ जाते हैं कि ये कैसे होंगे, बहुवर्षीय पौधे होंगे, वुडी स्ट्रक्चर होगी, इनकी ऊंचाई चार मीटर से ज़्यादा होती है। इनमें एक मेन एक्सिस जो पाई जाती है, मुख्य तना होता है, उदाहरण नीम है, पीपल है, फाइकस है, और भी वृक्ष के तो हम बहुत से उदाहरण जानते हैं। चारों तरफ हमारे वृक्ष रहते हैं, हम पहचान सकते हैं। ये देखिए आप ट्री, इसमें मेन ट्रंक है और ऊंचाई तो हम सब जानते हैं कि जितने भी वृक्ष होते हैं उनकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा होती है। बड़, पीपल, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं, वृक्ष के उदाहरण है। वुडी स्ट्रक्चर है। अब यहाँ पर आप देखिए कि आपको समझ आया है कि वृक्ष में और झाड़ी की हमने शुभ की बात की थी तो दोनों में क्या अंतर है। वुडी स्ट्रक्चर वहाँ भी थी, यहाँ पर भी वुडी स्ट्रक्चर है, लेकिन उनकी एक तो हाइट कम थी और इनकी तुलना में जो है ये इनमें ब्रांचिंग भी कम थी, हाइट तो कम थी, ब्रांचिंग भी कम थी, मेन ट्रंक नहीं पाया जा रहा था, कोई मुख्य तना नहीं पाया जा रहा था वहाँ, लेकिन यहाँ पर मुख्य तना पाया जाता है। वृक्ष पढ़ रहे हैं, इन वृक्ष के तीन चार प्रकार होते हैं। पहला एकल शाखी मोनोपोडियल। अब मोनोपोडियल का मतलब क्या है, इसमें तने में निरंतर वृद्धि होती है, सीधा अक्ष या पोडियम निर्मित हो जाता है, पार्श्वीय कलिकाएं अक्ष से उत्पन्न हो जाती हैं, अग्राभिसारी क्रम में विकसित होते हैं, अक्ष से उत्पन्न हो जाएंगे और अग्राभिसारी क्रम एक्रोपीटल सक्सेशन में बढ़ती हैं। ट्री सिमेट्रिकल मैनर में बढ़ता है और बाहर से कोनिकल दिखाई देता है। एग्जाम्पल जो है इसका पॉलीएल्थिया, ये देखिए ट्री के पूरे लक्षण हैं इसमें, लेकिन मोनोपोडियल हमने इसको क्या कहा कि तने की निरंतर वृद्धि हो रही है और एक ही अक्ष पाया जाएगा, सीधा अक्ष होगा और बाहर से जो है दिखाई देने पर इसकी जो बाहरी प्रारूप होगा वो हमें दिखाई देगा। इसका कोनिकल सा शेप दिखाई देता है और इसमें रेसिमोज होता है, यानी कि असीमाक्षी होता है। इसकी जो ब्रांचिंग पैटर्न होता है ये कैसा होता है, असीमाक्षी होता है, निरंतर वृद्धि करता रहता है। तो ये वृक्ष का पहला प्रकार है एकल शाखी, एक्सकरेंट या मोनोपोडियल। अब देखिए दूसरा, युग्म शाखी या बहुशाखी, सिम्पोडियल। अब क्या होता है सिम्पोडियल में, इसमें तने भूमि से कुछ ऊंचाई तक तो शाखा रहित होते हैं, इसके बाद अनेक शाखाएं बन जाती हैं। Plant looks like a dome shape, ये देखिए आप, इस तरह के जितने भी आम या बरगद के प्लांट होते हैं, एक बड़ा सा स्टेम है और उसके बाद इनकी जो है ब्रांचिंग होने लगती है और डोम शेप स्ट्रक्चर हमें दिखाई देती है। तो ये क्या है, युग्म शाखी या बहुशाखी जो है ट्री कहलाते हैं। तो पहला कौन सा हो गया, एकल शाखी, उसको बहिर्वर्धी भी कहते हैं। और दूसरा हमने ये पढ़ा युग्म शाखी या बहुशाखी। और इसमें क्या होता है, पूरा का पूरा जो ट्री होता है उसका जो बाहरी प्रारूप है वो डोम शेप दिखाई हमें देता है। अब तीसरा प्रकार जो होता है वो क्या होता है, अशाखित या कॉर्डेक्स। अब इस प्रकार के वृक्षों में क्या होता है, एक तो ये अशाखित होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं, तना जो होता है वो सीधा पिलर के समान बढ़ता है और उसमें कोई शाखा नहीं होती है। देखिए आप, सीधा पिलर के समान बढ़ रहा है, स्तंभाकार है, कोई ब्रांचिंग नहीं है, सिर्फ टिप पर जो आपको ये दिखाई दे रहा है ये पत्तियों का एक डेंस ग्रोथ यहाँ हो जाती है, सघन समूह पाया जाता है जिसे हम क्राउन ऑफ लीव्स भी कह देते हैं इस तरह से। और ये पाया कहाँ जा रहा है, एपेक्स पर, नीचे कुछ भी नहीं मिल रहा है। अब क्या होता है कि जब नीचे वाले हिस्से पर आपको जो है परमानेंट लीफ बेस दिखाई देंगे। क्या होता है परमानेंट लीफ बेस, कि जब हर साल लीफ बनती है और गिरती है तो उसका मार्क यहाँ रह जाते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं, लीफ जो है परमानेंट लीफ बेस दिखाई देते हैं, जिन्हें हिंदी में कहते हैं स्थायी पर्णाधार। तो ये स्थायी पर्णाधार पाए जाते हैं और इसका उदाहरण क्या है, खजूर है, नारियल है जिसे कि कोकस न्यूसीफेरा इसका बॉटनिकल एग्जाम्पल है। ताड़ के जो पेड़ होते हैं वो भी इसका उदाहरण है। खजूर जैसे मैंने कहा है बॉटनिकल नेम है इसका फोनिक्स। या अब एक चौथे प्रकार का जो वृक्ष होते हैं वो होते हैं कल्म। अब इसमें क्या होता है कि तना अशाखित अनब्रांच्ड होगा, सीधा वृद्धि करेगा, लेकिन ये दोनों चीज कैरेक्टर तो किसमें भी पाए जा रहे थे, और उसमें अशाखित में भी पाए जा रहे थे। लेकिन तीसरा जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर जो यहाँ पे पाया जा रहा है वो है कि तने में क्या पाई जाती है, गांठें पाई जाती हैं। और एग्जाम्पल है इसका बाजी देखिए, सीधा स्ट्रेट स्टेम है, ये लीव्स है यहाँ पर, और इसमें यहाँ पर जो है इस तरह से गांठें पाई जाती हैं। तो ये चौथा टाइप है किसी भी ट्री का। ट्री का जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो ये चार प्रकार के हम प्रकार बताते हैं। कलम को हिंदी में क्या कहते हैं, संधि स्तंभ भी कह देते हैं। ये संधियाँ बीच में जो पाए जा रहे हैं, जोड़ पाए जा रहे हैं, जिनको हमने गांठें कहा है, तो इस वजह से इसको क्या कह देते हैं, संधि स्तंभ भी कह देते हैं। तो आज हमने जो है एक प्लांट मॉर्फोलॉजी के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करी, यानी कि हमने क्या पढ़ा है कि जो है आवृत बीज या एंजियोस्पर्म्स में जो होती हैं कौन-कौन सी जो है आकारिकी विविधता उनकी Plant Form में पाई जाती हैं, जिसके के आधार पर हम वर्गीकरण कर सकते हैं। हमने दो तरह के आधार पर जो है इनका वर्गीकरण पढ़ा, एक तो हमने पढ़ा इनकी लाइफ स्पान के आधार पर और दूसरा पढ़ा हमने इनकी हैबिट के आधार पर। दो और भी हैं जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। Thank you so much.